हो सकता है ये कहानी आपकी हो तो इस कहानी को आप जरूर देखें आपका भी बताता हूँ और पंडित गौरी शंगर जी लगे अपने गुड़ा भाग में आदश बाबू के सवालों का जवाब जो देना था आईए देखते हैं पंडित जी ने उनके सवालों का क्या जवाब दिया जजमान आप दोनों का भविष्य तो एक जैसा ही है आपकी आयू भी उतनी ही होगी जितनी आपकी माता की आयू जितना सुक तुमारी माता को उतना ही आपको जिस इस्थान पर उनकी मिरत्यों होगी, उसी इस्थान पर आपकी भी मिरत्यों होगी अर्थात जैसा भविश्य आपकी माता का होगा, वैसा ही आप दोना का भी होगा अर्थात जैसा भविश्य आपकी माता का, वैसा ही आपका जहां आपकी माता की मिरत्यू वहीं आपकी पंडित गोरी संकर जी ने आदर्स बाबु को उनका भविष्य बताकर अपनी दख्णाली और वहां से प्रिस्थान किया और आदर्स बाबु को पंडि जी की भविष्य माणी ने पूरी रात सोने नहीं दिया जैसा भविष्य आपकी माता का वैसा ही आपका जितना सुख तुमारी माता को उतना ही आपको उतना ही आपको आप दोनों का भविष्य तो एक जैसा ही है बरतन जदी-जदी कर लो इसी में मत लगे रना फिर कपड़े भी धोने खाम च्वर कहीं की अभी तक खाना ने बना कितनी देर से चलारे हो तेरे कानों में जूत अगनी रहने इतनी देर से चलारे हो सुनाई नहीं दता एक बार तुझे और सुबा उठकर उन्होंने क्या किया आये दिखते हैं रात को आदर्स बाबू और उनकी पत्नी को नेन तो आई नहीं सुबा आदर्स बाबू चल्दी त्यार हुए और उनकी पत्नी गाड़े की चावी लेकर पहले से ही इंत्यार कर रही थी क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि अब क्या करना है तो आदर्स बाबू सीधे पहुंचते हैं उस जगा जहां उन्होंने अपनी मा को रखा होता है याने बरत आश्रम और वहां से अपनी मा को साथ लेकर घर के लिए प्रस्थान करते हैं और घर पर उनकी पत्मी पहले से ही उनके आने का इंतियार कर रही हैं आदर्स बाबू की पहले तु अपनी सास से शमा मादो उनकी सास माने उन्हें गली से लगा देट क्योंकि मा आखिर मा होती है जिन आदर्स बाबू को कल रात नेंद नहीं आई थी आज मा के आजाने पर चहरे पे एक अजीव सी प्रसंदता थी वो जान चुके थे कि असली सुख कहा है उनको आज बहुत ही मीठी नीद आईगी दोस्तो मा अखिर मा होती है हमारा ओदेशे समाज की बुरायों से अबगत कराना है हो सकता है ये कहानी आपकी हो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद